तो दोस्तों बात करने वाले हैं यामाहा की Y Z F R one five V three S के कैश और फाइनेंस के बारे में। तो दोस्तों अभी के समय में क्या इसका एक्स शोरूम प्राइस चल रहा है और इस बाइक को लेने पर कितना टैक्स आपको देना होगा और ये ऑन रोड में आपको कितने की मिलने वाली है। दोस्तों अगर आप इसे फाइनेंस पर लेना चाहते हैं तो कम से कम कितनी Down Payment पर आप इसे ले सकते हैं और मैंने इसमें ये तीन साल का प्लान लिया है तो आपकी पर मंथ की किस्त कितने की बनती है और टोटल ब्याज आपको कितने का देना होगा। तो सभी जानकारी इस वीडियो में मैं आपको देने वाला हूँ, तो वीडियो को लास्ट तक बने रहिएगा। तो बात करें जयपुर के प्राइस की तो इसके एक्स शोरूम प्राइस है एक लाख उनसठ हजार सौ रुपए। दोस्तों आरटी अमाउंट आपको पे करना होगा पंद्रह हजार अठहत्तर रुपए का और इंश्योरेंस के आपके बनते हैं दस हजार छह सौ बारह रुपए। दोस्तों इसमें आपको अदर चार्जेस भी पे करने होंगे जो कि है दो हजार छह सौ पिछहत्तर रुपए। तो सभी टैक्सेस को मिलाने के बाद आपके on road price बनते हैं एक लाख सतासी हजार चार सौ पैंसठ रुपए। तो दोस्तों ये तो हुए इसके कैश प्राइस की बात। तो चलिए बात कर लेते हैं इसके फाइनेंस की। अगर आप कराते हैं इसकी Down Payment तीस हजार रुपए की तो आपका लोन अमाउंट निकल कर आएगा एक लाख सत्तावन हजार चार सौ पैंसठ रुपए का। दोस्तों अगर आप इस लोन अमाउंट को तीन साल यानी कि छत्तीस महीने के लिए फाइनेंस कराना चाहते हैं तो 14.4 का रेट ऑफ इंटरेस्ट लगाने पर आपकी पर मंथ की किस्त बनती है पंद्रह हजार चार सौ बारह रुपए की। दोस्तों इस लोन अमाउंट को तीन साल के लिए फाइनेंस कराने पर आपका टोटल ब्याज बनता है सैंतीस हजार तीन सौ बयासी रुपए का। तो Down Payment और सभी किस्त को पे करने के बाद आपका टोटल अमाउंट बनता है दो लाख चौबीस हजार आठ सौ सैंतालीस रुपए का। दोस्तों अगर आप भी किसी गाड़ी की फाइनेंस की जानकारी चाहते हैं किसी भी Down Payment पर या किसी भी जगह के, तो आप हमें comment में बता सकते हैं। मैं आपकी comment का जल्द से जल्द रिप्लाई करने की कोशिश करूंगा। दोस्तों वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो मैं आपके लिए लाता रहता हूँ।